झालरापाटन सुभाष नगर बीएसएनएल कार्यालय के पीछे पानी से भरे गड्ढे में रविवार सुबह एक युवक का शव मिला है। सूचना मिलने पर सुबह करीब सात बजे झालरापाटन पुलिस मौके पर पहुंची और शव को गड्ढे से बाहर निकलवाकर झालावाड़ एसआरजी हॉस्पिटल की मोर्चरी में रखवाया। झालरापाटन थाने के एएसआई बने सिंह ने बताया कि युवक की पहचान झालरापाटन के ही पंचमुखी बालाजी के रहने वाले प्रमोद चतुर्वेदी पुत्र राजेंद्र चतुर्वेदी के रूप में हुई है। प्रमोद बालाजी के मंदिर पर ही पुजारी का काम करता था। वे शुक्रवार देर रात करीब ढाई बजे अपने घर से कहीं चला गया था, जिसके बाद आज सुबह उसका शव गड्ढे में मिला है। उधर प्रमोद के भाई चंद्र प्रकाश ने प्रमोद के साथ किसी वारदात की आशंका व्यक्त की है। उसने बताया कि सामान्य तौर पर देर रात को उसका भाई कहीं नहीं जाता, कोई उसे घर से बुलाकर ले गया होगा। चंद्र प्रकाश ने यह भी बताया कि प्रमोद की शादी हो चुकी है, लेकिन उसकी पत्नी कल्पना पिछले दो साल से अपने पीहर में रह रही है। उसके तीन साल का एक छोटा मासूम बच्चा भी है। झालरापाटन थाना प्रभारी हंसराज मीना ने बताया कि शव का पोस्टमार्टम करवाया जा रहा है। परिजनों से रिपोर्ट लेकर अनुसंधान कर आवश्यक कार्यवाही की जाएगी।